नमस्कार प्यारे बच्चों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस YouTube channel studywithravi पर। प्यारे साथियों, आज के इस लेक्चर्स में हम लोग political science का important questions आंसर्स का डिस्कशन करने वाले हैं, जो कि आपकी बिहार बोर्ड एग्जाम 2025 के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो क्लास ट्वेल्थ के चैप्टर नंबर वन से सभी प्रश्न उठाए गए हैं और ये मॉडल सेट वन रहेगा। इसमें पाँच क्वेश्चंस को हम सॉल्व करेंगे, जो कि आपके बिहार बोर्ड एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट एंड बार बार पूछा गया सवाल है। तो सिर्फ वैसे क्वेश्चंस को अब फोकस करने की बात है जो कि अब कम समय में ज़्यादा ऐसे प्रश्नों का सॉल्व करें जो कि बार-बार पूछा गया है और 100% चांस बनता है कि आपके बिहार बोर्ड में पूछे जाएंगे, यानी अति महत्वपूर्ण मॉडल सेट नंबर वन का सोल्यूशन। चलिए करते हैं क्वेश्चन नंबर वन से शुरुआत। बने रहिएगा लास्ट तक, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस करके वीडियो को लाइक करके चैनल को फटाफट से शेयर करने का प्रयास करिएगा। पहला नंबर क्वेश्चन जरा ध्यान देंगे क्या पूछा गया है और काफ़ी इंपॉर्टेंट है, बार-बार ऑलरेडी पूछे गए सवाल है। संयुक्त राष्ट्र संघ का उद्देश्य क्या है, ये सवाल आपसे पूछे जा रहे हैं। संयुक्त राष्ट्र संघ के उद्देश्य क्या है, तो ऑलरेडी जो है सबसे पहले मैं आपको बता दूं, ऑलरेडी ये क्वेश्चंस आपके bseb एग्जाम 2000 प्यारे बच्चों 2000 किसमें 18 में पूछे गए हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं। उम्मीद है कि ये आपसे 2025 में भी 100% देखने को मिलेगा ऐसे क्वेश्चन। तो संयुक्त राष्ट्र संघ के उद्देश्य क्या है, चलिए आंसर की ओर बढ़ते हैं। जैसा कि आपको पता है लघु उत्तरीय में सिर्फ दो से तीन लाइन में ही आंसर लिखना रहता है, लेकिन हम यहाँ पर कुछ ज़्यादा ही लाइन लेके आए हैं इसलिए ताकि आपको ये समझ में आ जाए, और जब समझ में आ जाएगा पूरी बातें तो आप दो से तीन लाइन अपने से भी लिख सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं, क्या है आंसर में देखेंगे। संयुक्त राष्ट्र एक ऐसी अंतर्राष्ट्रीय संस्था है। सबसे पहले बात है संयुक्त राष्ट्र क्या है, तो एक प्रकार की क्या है अंतर्राष्ट्रीय, ध्यान देंगे वर्ड मीनिंग पर ध्यान देंगे। यहाँ पे क्या है अंतर्राष्ट्रीय, क्या है यहाँ पे संस्था है जिसकी स्थापना प्यारे बच्चों युद्ध को रोकने, आपसी शांति और भाईचारा स्थापित करने तथा जन कल्याण के कार्य करने के लिए की गई है। ये सबसे इम्पोर्टेंट लाइन कही जाती है इस क्वेश्चंस का, और आपके इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस का ये इम्पोर्टेंट लाइन है, याद रखेंगे। ऐसे सवाल जो है बार-बार पूछे जाएंगे आपके बिहार बोर्ड के एग्जाम में, क्योंकि क्वेश्चन जो होता है ये लाजवाब होता है। तो थोड़ा मैं इसको क्लीन करता हूँ और फिर से समझाने का प्रयास करता हूँ, ज़रा ध्यान देंगे, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और क्या कहा जा रहा है ज़रा देखेंगे। तो देखेंगे संयुक्त राष्ट्र संघ का उद्देश्य क्या है। एक मिनट जरा हम माउस को जरा सही कर ले, एक मिनट के आप लोग टाइम देंगे और इसके बारे में जानेंगे कि क्या होता है आखिर संयुक्त राष्ट्र संघ का उद्देश्य। एक मिनट प्यारे बच्चों बने रहेंगे आप लोग। जी हाँ, तो चलिए स्टार्ट करते हैं और बताते हैं आपको। एक मिनट।
जी हाँ, तो अब रेडी हो चुका है और बात कर रहे हैं आप संयुक्त राष्ट्र संघ का उद्देश्य क्या है। चलिए यहाँ पे सॉल्व करने का हम लोग करते हैं प्रयास। तो चलिए क्या है जरा ध्यान देंगे यहाँ पे संयुक्त राष्ट्र संघ का उद्देश्य क्या है। तो संयुक्त राष्ट्र संघ एक ऐसी अंतर्राष्ट्रीय क्या है प्यारे बच्चों संस्था है जिसकी स्थापना युद्ध को रोकने, आपसी शांति और भाईचारा स्थापित करने तथा जन कल्याण के कार्य करने के लिए किया गया है। यानी भाईचारा स्थापित किया जाए इस संयुक्त राष्ट्र संघ की संस्था के उद्देश्य यही था, और युद्ध को रोका जाए, जो भी युद्ध हो रहा है उसको रोका जाए, आपसी शांति बनाए रखे, इसीलिए इस संयुक्त राष्ट्र संघ की उद्देश्य जो है मेन मेन पॉइंट यही है। आजकल संसार के छोटे बड़े लगभग एक सौ बिरानवे देश इस सदस्य है, इसके सदस्य है। क्या है, एक सौ बिरानवे देश जो है प्यारे बच्चों, एक सौ बिरानवे देश क्या है, ये संयुक्त राष्ट्र संघ के सदस्य है, याद रखेंगे। इस संस्था का विविधता स्थापना 24 अक्टूबर, याद रखें, इस संस्था की विविधता स्थापना 24 अक्टूबर 1945 ईस्वी को हुई थी। कब हुआ था ये काफ़ी आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा। 24 अक्टूबर प्यारे बच्चों यहाँ पे कब, 24 अक्टूबर 1945 याद रखेंगे, 1945 ईस्वी के न्यूयॉर्क अमेरिका में हुआ था। कहाँ पे इस संस्था का मुख्यालय जो है कहाँ पे है, न्यूयॉर्क अमेरिका में है, और अमेरिका इसकी अध्यक्षता करता है। संयुक्त राष्ट्र संघ की अध्यक्षता कौन करता है, तो अमेरिका करता है। उम्मीद है कि समझ में आ गया होगा। चाहे तो आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। जरा मैं क्लीन कर दूँ, आप लोग स्क्रीनशॉट ले लें या साथ साथ अपने कॉपी में लिखने का प्रयास करें। ये जो क्वेश्चन है आपके लिए इंपॉर्टेंट है और बार बार पूछे जाते हैं। तो चलिए ज़रा आप लोग स्क्रीनशॉट ये ले सकते हैं। चलते हैं उद्देश्य, इनके उद्देश्य क्या है जरा देख लेते हैं। उद्देश्य यानी एम्स क्या है, एम क्या है इसका। तो पहला है कि अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा को बनाए रखना। दूसरा है भिन्न भिन्न राष्ट्रों के बीच मैत्रीपूर्ण संबंधों का बढ़ावा देना। साथ ही साथ आपसी सहयोग द्वारा आर्थिक, सामाजिक, सांस्कृतिक एवं मानवीय ढंग से अंतर्राष्ट्रीय समस्याओं को हल करना ही इनका मेन उद्देश्य है। चलते हैं दूसरा नंबर क्वेश्चन की ओर। जरा देखते हैं कि दूसरा नंबर सवाल क्या कहता है आपसे। ध्यानपूर्वक देखेंगे तो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस दूसरा नंबर भी है और बार बार ऑलरेडी पूछे गए सवाल है। भूमंडलीय तापन या ग्लोबल ग्लोबल वार्मिंग क्या है? ग्लोबल वार्मिंग आज के ज़माने में बहुत ही घातक साबित होगा प्यारे बच्चों, याद रखेंगे। इसलिए M B V I M B V I questions भी है और बार बार आपसे पूछे जाते हैं ग्लोबल वार्मिंग के बारे में। चलिए आंसर में कुछ इस प्रकार से लिखेंगे कि सेवन यहाँ पे फिफ्टी सेवन परसेंट तक global warming carbon dioxide gas के कारण होती है। 57% मानी जाती है कि ग्लोबल वार्मिंग जो होता है कार्बन डाइऑक्साइड गैस के कारण होती है।
ग्लोबल वार्मिंग में 25% तक की भागीदारी क्लोरोफ्लोरो क्या सी एफ एल जिसे सी यहाँ पे क्या कहते हैं सी एफ सी एस बोलते हैं, क्लोरोफ्लोरोकार्बन यौगिक जिसको हम लोग सी एफ सी एस बोलते हैं की है। यानी 25% भागीदारी क्लोरोफ्लोरोकार्बन कार्बनिक यौगिक की है, याद रखेंगे। और मीथेन जिसको हम लोग केमिस्ट्री की भाषा में क्या बोलते हैं सी एच फोर बोलते हैं, तो मीथेन गैस के कारण लगभग जो है 12% तक ग्लोबल वार्मिंग और नाइट्रोजन के डाइऑक्साइड के कारण लगभग 6% तक ग्लोबल वार्मिंग होती है। पूछा जाएगा कि मीथेन गैस से कितने परसेंट ग्लोबल वार्मिंग होती है, तो 12% याद रखेंगे। और नाइट्रोजन के डाइऑक्साइड ऑक्साइड के कारण लगभग 6% यहाँ पे ग्लोबल वार्मिंग होती है। ग्लोबल वार्मिंग अर्थात भूमंडल के ताप में वृद्धि की प्रक्रिया यूरोप में औद्योगिक क्रांति के बाद शुरू हुई। वर्तमान में जीव मंडल पूर्व औद्योगिक काल की तुलना में 0.6 डिग्री सेल्सियस अधिक उष्ण है। ग्लोबल वार्मिंग का प्रभाव अगर देखेंगे तो ग्लोबल वार्मिंग के कारण जो है बाढ़, सूखा जैसी गंभीर प्राकृतिक आपदाएं आएगी। इससे जीव मंडल की जल जलवायु प्रभावित होगी। इसका मानव जीवन और मानव जनसंख्या पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ेगा। भोजन की कमी एक गंभीर समस्या का रूप धारण कर लेगी, क्योंकि ग्लोबल वार्मिंग का खाद्यान्न उत्पादन और संपूर्ण कृषि पर अत्यधिक प्रतिकूल प्रभाव पड़ेगा, याद रखेंगे। इसी कारण से ये क्वेश्चन जो है एम vvi आपके लिए भी साबित होता है और ये क्वेश्चन आपसे 2025 के एग्जाम में भी देखने को मिलेगा। चलते हैं तीसरा नंबर सवाल की ओर, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है और दो तरह से इस क्वेश्चंस को पूछे जाते हैं, जरा ध्यान से देखेंगे। क्या पूछा जाता है। पहला तो पूछा जाता है कि भारत के लिए विविधता में एकता का क्या अर्थ होता है, या अथवा में पूछा जाएगा कि विविधता में एकता से आप क्या समझते हैं। दोनों क्वेश्चंस का मतलब एक ही होता है। चलिए ध्यानपूर्वक देखें और क्वेश्चंस को सॉल्व करने का हम लोग करते हैं प्रयास। तो आंसर में क्या लिखना है, जरा यहाँ पे देखेंगे। आंसर में क्या लिखना है प्यारे बच्चों कि भारत एक अत्यंत, यहाँ पे क्या है, अत्यंत विशाल देश है। भारत क्या है, अत्यंत विशाल देश है। यहाँ लगभग 3000 जातियां निवास करती है। एक सौ उनासी भाषाएं बोली जाती है और स्थानीय, स्थानीय भाषाओं की संख्या लगभग 544 है। यहाँ अनेक धर्मों को मानने वाले लोग निवास करते हैं। विभिन्न धर्मानुयायियों और संप्रदाय वाले के आचार विचार, रहन सहन, भाषा आदि में अंतर होने के बावजूद सभी लोग मिलजुल कर रहते हैं। अतः यह ठीक है कि यहाँ विविधता और विभिन्नता के विभिन्नता के दर्शन होते हैं, परंतु इसके साथ ही यह भी स्वीकार किया जाएगा कि यह विविधता में ही एकता है। तो इस प्रकार से कुछ आपको लिखना है, जिसमें ये 3000 वाली जो जातियां हैं इनको नोटेड करना है इस प्रश्न में हर हाल में। साथ ही साथ एक भाषाएं बोली जाती है, इसको भी नोट यहाँ पे कर देना है। साथ ही साथ भाषाएं बोली जाती है और स्थानीय भाषाओं की संख्या लगभग कितनी है, तो 544 है। तीन जो डाटा आपको दिए गए हैं इसको नोट करना अति आवश्यक माना जाता है, क्योंकि डाटा बेस्ड क्वेश्चन जब पूछे जाते हैं आपके बिहार बोर्ड के एग्जाम में तो ये काफ़ी वेटेज रहता है कि आपके एग्जाम में जो मार्क्स मिलते हैं वो डाटा पर मिलते हैं, तो इसको बिल्कुल भी आपको नहीं भूलना है। चलते हैं अगला नंबर क्वेश्चन की ओर, जो चार नंबर सवाल है। क्या पूछा जा रहा है कि बहुदलीय व्यवस्था से आप क्या समझते हैं अथवा बहुदलीय व्यवस्था क्या है। तो दो प्रकार से क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं, एक तो लंबा चौड़ा में घुमा के पूछा जाएगा कि बहुदलीय व्यवस्था से आप क्या समझते हैं, और दूसरा अथवा में पूछा जाएगा कि बहुदलीय व्यवस्था क्या है। क्वेश्चंस का मतलब एक ही होता है, सिर्फ आपको घुमा के पूछा जाएगा। तो उम्मीद रखिए कि ये प्रश्न आपसे बहुदलीय व्यवस्था क्या है सिर्फ यही पूछा जाएगा, तो काफ़ी आपके लिए अच्छा होगा। आंसर में क्या लिखना है जरा ध्यान देंगे। बहुत से दलों के सहयोग से सरकार चलाना बहुदलीय व्यवस्था है। सिंपल सी लाइन में आपको लिखना है, आम भाषा में जिस प्रकार से यहाँ पे लिखा गया कि बहुत से दलों यानी बहुत सारे दल मिलके सहयोग से सरकार चलाना बहुदलीय व्यवस्था कहलाती है। भारत में कांग्रेस गठबंधन यूपीए बहुदलीय व्यवस्था द्वारा सरकार चला रही है। यहाँ पे क्या है, चल का यहाँ बहुदलीय व्यवस्था द्वारा सरकार जो है चला रही थी है, यहाँ पे याद रखेंगे। बिहार सरकार भी गठबंधन व्यवस्था से सरकार चला रही है। अभी भी वर्तमान में बिहार सरकार जो है गठबंधन व्यवस्था बीजेपी के साथ यहाँ पे जदयू मिलकर सरकार चला रही है। सेम टू सेम केंद्र में अटल बिहारी वाजपेयी ने भी एनडीए के अनेक दल के साथ मिलकर सरकार बनाई। बिल्कुल राइट आंसर यहाँ पे लाइन लिखा गया है जो कि बिल्कुल इंपॉर्टेंट भी है आपके लिए, और इस लाइन को नोटेड करना आपके एग्जाम यहाँ पे एग्जाम के पेपर में काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा, तो इसको आप ज़रूर नोट करें। वर्तमान में केंद्र की मोदी सरकार भी बहुदलीय व्यवस्था का एक नमूना है। अभी भी हमारे देश में जो यहाँ पे शासन चल रही है, जिस सरकार की यहाँ पे अभी देश चल रही है, उसमें भी बहुत सारे दल मिलकर चला रही है, क्योंकि इसमें भी कई दल सम्मिलित है, याद रखेंगे। शीत युद्ध क्या है, आज के लास्ट क्वेश्चन रहेगा। चलिए सॉल्व करने का प्रयास करते हैं। शीत युद्ध क्या है अथवा शीत युद्ध पर एक टिप्पणी लिखें, काफ़ी लंबा लिखना है, ये पाँच नंबर का क्वेश्चन से याद रखेंगे। इसको हम लोग पाँच नंबर में लिखते हैं, जो कि काफ़ी एम माने जाते हैं शीत युद्ध। तो आंसर में क्या लिखना है, ध्यानपूर्वक सुनेंगे कि शीत युद्ध सी क्या है, दूसरे विश्व युद्ध की समाप्ति से ही शीत युद्ध की शुरुआत हुई। अगस्त 1945 में अमेरिका ने जापान के दो शहर हिरोशिमा और नागासाकी पर परमाणु बम गिराए। बिल्कुल सभी को पता होगा कि 1945 में अमेरिका ने जापान के दो शहर हिरोशिमा और नागासाकी पर परमाणु बम से हमला किए थे। जापान को घुटने टेकने पड़े। इसके बाद दूसरे विश्व युद्ध का अंत हुआ। अब अमेरिका और सोवियत संघ के विश्व यहाँ पे संघ के विश्व की सबसे बड़ी शक्ति थे। क्या है, अमेरिका और सोवियत संघ विश्व की सबसे बड़ी शक्ति थे। इसके पास इतनी क्षमता थी कि विश्व की किसी भी घटना को प्रभावित कर सकते।
कर सके। अभी भी इसके पास वैसी यहाँ पे शक्ति है, बट भारत भी इससे कम नहीं है। अमेरिका और सोवियत संघ का महाशक्ति बनने के होड़ में एक दूसरे के मुकाबले खड़ा होना शीत युद्ध का कारण बना। शीत युद्ध शुरू होने के पीछे यह समझ भी काम कर रही थी कि परमाणु बम से होने वाले विध्वंस की मार झेलना किसी भी राष्ट्र के बूते की बात नहीं है। तो इस पॉइंट को लिखना बिल्कुल अच्छी बात आपके लिए रहेगी। आगे शीत युद्ध में लिखना है कि शीत युद्ध की प्रमुख सैन्य विशेषताओं पर ध्यान दें। इसमें दो महाशक्ति और अपने अपने गुट थे। इन परस्पर प्रतिद्वंदी गुटों में शामिल देशों से अपेक्षा थी कि वे तर्कसंगत और जिम्मेदारी भरा व्यवहार करेंगे। इन देशों को एक विशेष अर्थ में तर्कसंगत और जिम्मेदारी भरा यहाँ पे बर्ताव करना था। परस्पर विदेशी गुटों में शामिल देशों को समझना था कि आपसी युद्ध में जोखिम है, क्योंकि संभव है कि इसकी वजह से दो महाशक्तियों के बीच युद्ध ठन जाएगा। अब दो महाशक्ति और उनकी अगुवाई वाले गुटों के बीच परस्पर अवरोध का संबंध हो तो युद्ध लड़ना दोनों के लिए विध्वंसक साबित होगा। इस संदर्भ में जिम्मेदारियों का मतलब था स्वयं से काम लेना और तीसरे विश्व युद्ध के जोखिम से बचना। इस प्रकार शीत युद्ध ने समूची मनुष्य जाति पर मंडराते खतरे को जैसे तैसे संभाल लिया। तो अभी तक तीसरा विश्व युद्ध नहीं हुआ है, इसको टाल दिया गया, जो कि बहुत ही अच्छी बात थी, नहीं तो ये धरती अभी तक समाप्त हो गई रहती। और अभी भी अगर ये शीत युद्ध यहाँ पे तीसरा विश्व युद्ध होता है तो काफ़ी सारे क्षति सभी देशों के जनता को, सारी सारी के सारी जितने भी देश है सभी देश की नेताओं को झेलना पड़ सकता है। तो मनाएं आप कि आप जिस यहाँ पे शताब्दी में आप लोग जी रहे हैं, ये बहुत ही भाग्यशाली है जिसमें आप तीसरा युद्ध को नहीं देख रहे हैं। तो पांच क्वेश्चन थे जो कि आपके लिए इंपॉर्टेंट था और ऐसे ऐसे सवाल जो है हमेशा पूछे जाते हैं आपके बिहार बोर्ड के एग्जाम में। उम्मीद है कि क्वेश्चन लाजवाब था। कमेंट बॉक्स में अपना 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 कमेंट बॉक्स में फीडबैक देंगे, साथ ही साथ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करने का प्रयास करेंगे। तब तक के लिए आज के लिए इतना ही। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद एंड जय भारत।